कच्चा चेठा के आज के स्पेशल एडिशन की शुरुआत पर्माणू हत्यार के ट्रिपल अलार्म से पर्माणू हत्यारों को लेकर आज तीन देशों से संसनी खेज खबर सामने आई ये देश हैं इरान, रूस और चीन सबसे बड़ी खबर इरान के पर्माणू कारेकरम को लेकर है दरसल अमेरिका के रक्षा मंत्राले ने अपनी एक बहुत ही विश्वस्निय रिपोर्ट 2023 में बेहद चौक आने वाला ये दावा किया है इरान, चीन, रूस और खौफनाद न्योक्लियर अलाम इस अलाम को सुनकर अमेरिका की परिशानी बढ़ गई है इस अलाम को सुनकर ब्रिटेन खौफ में है इस अलाम को सुनकर इजराईल न्योक्लियर स्ट्राइक का फैसला ले सकता है इसे सुनकर सौधी अरब अपने न्योक्लियर प्रोजेक्ट को हरी जंडी दिखा सकता है क्योंकि एक ऐसा न्योक्लियर सारन है जिससे दुनिया के 35 से अधिक देशों में संसनी मची होई है वज़े है पर्मानो युद्ध का खत्रा खत्रा नंबर एक रूस के 11 टाइम जून में एक साथ पर्मानो हमले का अभ्यास खत्रा नंबर दो चीन का न्योक्लियर बंप से लाज सुपर वेपन खत्रा नंबर तीन दो हफ़ते में पर्मानो हथियार बना सकता है एरान खत्रा नंबर चार एरान की न्योक्लियर साइट पर एजरेल के इस्ट्राइब खत्रा नंबर पाँच एरान के बाद सौधी अरब बनाएगा पर्मानो पंग रूस ऐसा पर्मानो युद्ध अभ्यास कर रहा है जैसा अब तक कभी नहीं हुआ रूस ने पहली बार पूरे देश में पर्मानो युद्ध अभ्यास की खोशना की है तीन अक्टूबर को रूस की इस रज्जिक न्योक्लियर फोर्स यानि पर्मानो त्रीमोर की पूरी शक्ती के साथ युद्ध अभ्यास कर अपनी पर्मानो ताकत का प्रदर्शन कर रही है रूस और चीन के हाइपरसोनिक हथियारों ने पेंटागन की परिशानी बढ़ा रखी है वहीं अमेरिका ने दावा किया है कि इरान अगले दो हफ्तों में पर्मानो हथियार बना सकता है इसी वज़ा से अमेरिकी सैटलाइट सुपर आक्टिव है सैटलाइट के लेंस इरान पर जूम हो गए है इरान के न्यूक्लियर साइटों के हाई रेजलोशन तस्वीरे नी जा रही है रूस के न्यूक्लियर वार एक्सेसाइज को गोर से देखा जा रहा है रूस की धर्ती से लेकर आस्मान और आस्मान से लेकर समंदर तक में तैनाथ परमाणू हथियारों की निग्रानी हो रही है सबसे पहले बात अमेरिका से आई एमर्जेंसी व्वानिंग की अमेरिकी डिफेंस मिनिस्ट्री ने स्ट्रेजी फॉर काउंटरिंग वेपन्स ओफ मास डिस्ट्रक्शन रिपोर्ट 2023 में बहुत ही चौंकाने वाला तावा किया है अमेरिका की रक्षा मंत्राले के मुथाबे एरान अगले दो हफ़ते में परमाणू हथियार बना सकता है अपने परमाणू कारिक्रम से जोड़ी जानकारिया नहीं दे रहा है अमेरिका की रिपोर्ट के मुदाबिक इरान ने उस लेवल तक का यूरेनियम तयार कर लिया है जितना परमाणू हथियार बनाने के लिए जरूरी होता है ऐसे में इरान बेहद कम समय में परमाणू हथियार बना सकता है रिपोर्ट में इस बात की भी जानकारी दी गई है कि इरान परमाणू सयंत्रों में कई एहम साइटों पर कैमरे लगाने की इजाज़त नहीं दे रहा है इसलिए इस बात का अंदाजा नहीं लग पा रहा है कि वो किस लेवल का यूरेनियम सेंट्री फ्यूज कर रहा है वही मई 2020 में आई सेटेलाइट तज़्वीरों से ये बात शीशे की तरह साब हो चुकी है कि इरान पहाडों में सैक्रो फीट गहरी सुरंगे खूद कर परमाणू हत्यार बना रहा है और अब आपको एक बेहद खास यानि बहुत ज्यादा इंपॉर्टन इंफोर्मेशन आप तक पहुचाने जा रहे हैं इरान की नुकलियर साइट की इन दो सैटलाइट तस्वीरों को जो कि इस वक्त आपके सामने मौजूद है बेहद गोर से देखिएगा क्योंकि इसने पूरी दुनिया की धड़कने बहुत तेजी के साथ बढ़ा दी है नतान्स नुकलियर साइट इसे बहुत ध्यान से आप देखिएगा जो ये एरो आप देख रहे हैं दरसल ये नतान्स नुकलियर साइट है जो कि सेटलाइट तस्वीरों के जरीए सामने आई है यह पहली तस्वीर है जो कि इरान की सबसे बड़ी नतांज नूकलियर साइट है अब इसका जिक्र यहाँ पर क्यों कर रहे हैं हम यह समझें दरसल इरान ने अपने साइट को जो आप इस वक्त यहाँ देख रहे हैं जाग्रोस के पहाडों के बीच में तैयार किया है जो यह स इसके बारे में अगर जानेंगे तो एक लाइन में यही कहा जा सकता है कि यह इरान और इराक की सबसे बड़ी परवत माला है सेटलाइट इमिज से इस बात का भी पता चला कि इरान नतांज नूकलियर साइट के पास पहाड में सुरंगे खोद रहा है अब इन सुरंगों को कोई भी हमला इन में नहीं हो सकता है अगर हमला वर ने हमला भी किया तो वो बे असर साबित हो जाएगा कैसे आप देखिए यह सुरंगे यहाँ पर आपको नजर आ रही होंगी दरसल 260 फीट से लेकर 328 फीट गहरी यह सुरंगे हैं कितना भी बड़ा हमला होगा दरसल को यहाँ पर बना दिया है जो इस वक्त आप यहाँ पर देख रहे हैं यह गेट आप देखिए यह सुरंग आप देखिए यह तनी गहराई से और इतने ताकतवर तरीके से बनाई गई है कि अमारिका जैसा महाशक्ति शाली देश या फिर इसरेल भी अगर हमला कर सकता है त हो आपके सामने है और इसे आप दूसरी सेटलाइट तस्वीरे के जरीए भी समझ सकते हैं दूसरी सेटलाइट तस्वीरों के जरीए आप इसे कैसे समझेंगे यह यहाँ पर बताते हैं दरसल इस नए अंडरग्राउंड कॉंप्लिक्स के चार गेट है जिन चार गेट का हम यहां पर जिक्त कर रहे हैं गेट यहां पर देखे एक गेट आपको यहां पर नजर आ रहा होगा एक यहां भी गेट नजर आ रहा होगा यह सुरंग आपको लाल रंग की नजर आ रही होगी एक लाल रंग की सुरंग जो है जो की 260 फीट से 328 फीट गेहराई में यहां पर है दावा ये किया जा रहा है कि एरान के परमाणू इस थल पर अमेरिका के हत्यार भी पूरी तरह से बेसर साबित हो जाएंगे जो आपको यहाँ नजर आ रहा है यह है नतान्ज लियूक्या साइट जो की जाग्रोस के पहाडों पर यहाँ पर बनाए गए हैं और अमेरिका इस स शक्से जादा समय से परमाणू शक्ति बनने की कोशिश कर रहा है अला कि पश्चिमी देश नहीं चाहते कि एरान परमाणू शक्ति से लैस हो दावा किया जा रहा है कि इरान परमाणू बंब बनाने के काफी करीब पहुँच गया है इरान में परमाणू कारिक्रम को लेकर यून की संस्था IAEA यानि International Atomic Energy Agency के एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इरान में यूरेनियम की एक बड़े खेप को इकठा कर लिया है वैसे तो इरान ने 6 बॉट पर नियूक्लियर रियक्टर लगा रखे है लेकिन इन में से 2 एहम साइट है पहला है नतांज और दूसरा फोडो में बना भूमिगत नियूक्लियर साइट जहां इरान सबसे अधिक उच्छ बुडवत्ता का यूरेनियम समर्धन करता है इरान के पर्माणू प्रोजेक्ट की प्रोक्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटेलाइट तस्वीरें भी जारी हो चुकी है ये नतांज नियूक्लियर साइट की 2002 की तस्वीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वहीं फोडो वाले नियूक्लियर साइट की पहली सैटेलाइट तस्वीरें 2009 में सामने आई थी यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी विकास किया है दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं यूरेनियम समवर्धित कर रहा है दावे के मुताबिक इरान ने यूरेनियम का जो जखीरा जमा किया है उसे इतना समवर्धित कर लिया है जिसके आधार पर कहा जा रहा है कि इरान पर्माणू बम बनाने के करीब पहुँच गया है पर्माणू बम बनाने के लिए 90% समवर्धित योरेनियम की जरूरत होती है और IAEA के मुताबिक इरान 83.7% समवर्धित योरेनियम हासिल कर चुका है यानि वो एटम बम बनाने के बेहद करीब पहुँच चुका है IAEA के रेपोर्ट के मुताबिक 2015 में हुए परमाणू समझोते के बाद इरान की यूरेनियम का भंडार कई गुना बढ़ चुका है खत्रा इस बात का भी बढ़ गया है कि इरान के परमाणू हथियार बनाने के बाद खाड़ी में नियोकलियर रेस शुरू हो जाएगी यही वज़ा है कि इरान के परमाणू प्रोग्राम के चलते इसरेल और इरान में ठन गई है सौधी अरब के प्रिंस की आँखे तन गई है प्रेंच सलमान ने अलान किया है कि अगर इरान परमानू हत्यार हासल कर लेता है तो सौधी अरब भी पीछे नहीं रहेगा दावा किया जाता है कि खाड़ी देशों में गुप चुप तरीके से परमानू हत्यारों को बनाने का काम चल रहा है यही वज़े है कि खाड़ी में शुरू होई परमानू रेस के सबसे बड़े खिलाड़ी इरान को लेकर ब्रिटेन की जनता डरी होई है ब्रिटेन की मशूर सर्वेजंसी डेल्टा पोल ने आखर क्या कुछ कहा वो समझना अब बहुत जरूरी है दरसल डेल्टा पोल ने देनाशनल के लिए एक खास सर्वेक्षन किया क्या उसमें सामने आया है यह पूरी डीटेल इस वक्त आपके सामने दरसल एरान के नुउक्लियर प्रिग्राम से डर लगता है यह सवाल क्यू खड़ा हो रहा है ब्रिटेन में आधे से ज्यादा लोगों का मानना है कि एरान का जो ये परमाणू पूरा कारेकरम है पूरी दुनिया के लिए जी हाँ पूरी दुनिया के लिए खत्रा है कि इरान का जो ये पर्मानुकारेकरम है ब्रिटेन समेट पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा खत्रा यहाँ पर साबित हो सकता है ये मानना है और 11 फीसद लोगों का क्या मानना है ये भी दिखाते हैं उनका कहना है कि ब्रिटेन को नहीं कुछ देशों को खत्रा है यानि कि कि इनको इस पर्मानूखारेकरम से किसी तरह का कोई खत्रा नहीं है लेकिन साथी साथ कहा कि कुछ ऐसे देश है जिने ये खत्रा यहाँ पर जरूर दिखाई देता है उनके लिए ये खत्रनाक थाबित हो सकता है साथी ये भी कहा 8 प्रतिशत लोगों ने जो उनका मानना य तो देखे किस तरह से प्रतिशत के हिसाब से फीसद के हिसाब से लोगों ने अपनी राए यहां पर रखे लेकिन परमाणों खत्यारों से जुड़ा एक खत्रा जिसने अमेरिका समेथ पूरे नैटो कैम्प को डरा रखा है